गंधर्मों की ये विशाल सेना इसी ओर पड़ रही है अपने विच्चित्र अस्त्रों और दिवि एवा माया भी शक्तियों से सुसज्जित वो बहुत ही शक्तिशाली और भायंकर हैं अयुद्या की सेना के वहां पहुचने तक हनुमान एका की उनका सामना कैसे करेंगे हनुमान जी ने तो अकेले ही समुद्र लांगा था अकेले ही लंका दहन किया था इसलिए आप चिंता मत कीजिए वो तो अकेले ही इन गंधर्वों का सामना कर लेंगे क्यूंकि संकट जिनके समक्ष टिक नहीं सकते ऐसे हैं हमारे संकट मोचन महाबली हनुमान बहुत ख्याती सुनी है तुमारी तब तो तुमने ये भी अवश्य सुना होगा कि प्रभू कृपा से ये हनुमान प्रभू की आज्या के विरुद किसी को भी अयोध्या में प्रवेश कर यहां की सीमा में एक पग भी नहीं रखने देता हाँ हाँ सुना है किन्तो तुम क्या इस ब्रह्म्य हो क्या हमारी इतनी विशाल सेना को एक आगी ही रोक लोगे हम कोई साधार अन सुर्य भूत पिशाज नहीं गंधर्व है और मैं हूँ इस गंधर्व सेना का सेना पती ता मुख हम गंधर्व राज दिव्यास्त के आदेशा नुसार अयोध्या से युद्ध जीत को ले करी जाएंगे ताकि महराज अपने हाथों से उस कायर के प्राण उसके तन से विलक कर सके आप लोगों ने रगुवंश के संबंधी को हानी पहुचा कर पूर्व में ही दुसाहस कर चुके हैं अब यदि आपने अयोध्या की और एक पग भी बढ़ाने का और दुसाहस करने की चेश्टा की तो आपका ये पग आपको आपकी मृत्यू के अत्यांत समीप ले जाएगा रदीत होता है तुमारी वानर वुद्धी मेरी बात समझने में असमर्थ है कदाजित हमारी शक्ती हम गंदर्वों से परास्थ होने पर ही समझ सकोगे तुम अयोध्या पर आक्रमन करो और इस वानर को मसल कर रख दो प्रतीप होता है इन गंदर्वों के पास विचित्र मायावी अस्त्रशस्त्र है कि यहाउ- 003 इनके आयूध तो नश्ठी नहीं हो रहे हैं मुझे और शक्ती लगानी होगे इनकी कदाओं की चमक से मेरे नेत्र चौंधिया रहे है इन्हें देख पाना कठिन हो रहा है मेरी गदा के प्रहार से मेरे विरोधी योधा के अस्त्र शस्त्र या तो नश्ट हो जाते हैं या फिर अंतरिक्ष में जाकर लुपत हो जाते हैं किन्तु इनकी गदाएं तो सुरक्षित शक्ति शाली और प्रकाशित कैसे होती जा रही है इसके पीछे क्या रहसे है तुम तो हमारे अस्त्रों को भी नश्ट नहीं कर पा रहे हो अनुमान तो हमें क्या हानी पहुचाओगे यदि इन्हें देख पाना कठिन है तो इनकी ध्वनी सुनकर ही फार करना होगा मुझे इनकी परती चमक और ध्वनी से तो ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे ये नश्ट ही नहीं हो रही अपी तो इनकी शक्ती में और विध्धी होती जा रही है अब मैं क्या करूँ आप सबने अवश्य मुझे आश्वस्त किया है किन्तु मैं अब भी चिंतित हूँ हनुमान उनका सामना कर भी पाएंगे आप चिंता मत कीजे मामा श्री हमारी स्याना शीगर ही त्यार हो जाए फिर मैं सेना को लेकर हनुमान जी की साहिता के लिए पहुंचा हूँ हम सब मिलकर उन घंदरवो को खदेड़ देंगे और आपके राज्य को उनके आतंक से मुक्त करा देगे तब तक मुझे हनुमान जी की साहिता के लिए चाना चाहिए जब तक सेना यहां से कूच के लिए तयार होती है आप थोड़ा विश्राम कर लिजे मामा श्री तनिक बेविश्राम का उसर नहीं देंगे हमारे अस्त्रतों में तुम उनसे ही संगर्ष करते रह जाओगे और हम तुमारे नेत्रों के समक्ष अयोध्या से युद्धजीत को ले जाएंगे यह तुमारा ध्रम है हाँ, अब यह बालक कौन है इसा कभी नहीं कर सकेगे तुम लोग यह तो राजकुमार पुश्कल का स्वर है वो यहां क्यों है इनके विचित्र अस्त्रों का सामना नहीं कर सकेगा पुश्कल लो, एक और युद्धा आया है हम गंदर्वों के हाथों, मृत्यू पाने पुश्कल यहां है मुझे शेख्र इनके अस्त्रों को नश्ट कर पुश्कल को साबधान करना होगा अन्यथा पुश्कल संकट में आ जाएगा अन्यथा पुश्कल पुश्कल यह गंधर भी माया भी है और उनके आस्त्र भी इसलिए यहां रहना तुम्हारे लिए सुरक्षिप नहीं लोट जाओ तुम यहां से और जब तक मैं ना इनसे निपट लूँ किसी को भी यहां आने मत देना मैं इनका कोई उपाए अवश्य करूँगा पुश्कल तुम लोट जाओ अवश्य इन गंधर्वों ने पुश्कल को खेर लिया है मुझे ही कुछ करना होगा पुश्कल उनके आस्त्रों पर वार मत करना पुश्कल उनके आस्त्रों पुश्कल मैंने का था ना हम कोई साधारण राक्षस या तुच्छ शत्रों नहीं जिनने तुमने पूर्व में पराजित किया है गंधर्व है हम जिनके हाथों तुम उस युद्विजीती रक्षा करने के लिए व्यार्थी अपने प्राण गवाओगे अनुमान जी ने उचित कहा था मुझे गंधर्वों के अस्त्र शस्त्र परवार नहीं करना चाहिए था अभी इन अस्त्रों को नश्ट करने से अथिक पुश्कल की रक्षा का उपाय करना अत्यनता अवश्क है जय श्री राण यह वानर क्या कर रहा है राजकुमार कुश्कल अपने गुरू सुर्यदेव की क्रिपा और उनसे प्राप्त शिक्षा के अनुसार मैंने तुम्हारे चारों और एक दिव्य सुरक्षा चक्र स्थापित कर दिया जब तक मैं इनके मायावी अस्त्रों को नश्ट करने का उपायन अज्याद कर लूँ तुम इस चक्र के बाहर कदापी नहीं निकलना जब एक प्राप्त चक्र के लाउन कर दिया अज्याद कर दो कि अपता है हमारे मायावी अस्त्रों को नश्ट नहीं कर सकेगा ये वानर उसे उनी में उलजा रहने दो हमें युद्धुचीत को लेकर लोटना है प्रतीत होता है इस स्वर्थ से तो गंधर्व और शक्ती एकत्रिद करने की चेश्ठा कर रहे हैं हनुमान जी और कुश्कल को हमारी सहायता की आवशकता है हमें शेखर निकलना चाहिए आज जो भी तुमारी इस अयोध्यानगरी से हमारे मार्ग में बाधा बनेगा चाहे वो स्वैम राजा राम ही क्यों ना हो उनको पराजित करेंगे हम इसके मुख से प्रभू के प्रती अपमान जनक शब गदावी स्विकार नहीं करूँगा मैं अर्थात ये सभी अस्त्रत तभी तक सक्रिय रहेंगे जब तक उनको चलाने वाले सक्रिये है अब देखना दुष्ट गंधर्व सेना पती ताब मौक कि हनुमान क्या करता है अब ऐसा कुठारा गात होगा इस बानर पर कि ये धारशाई होकर गिर पड़ेगा कि ये बानर अमारे अस्त्रोक विपाल करने का प्रेश कता है अब इनके अस्त्रों को संभालने का उपाई मिल गया है मुझे मनुमान जी ने इने गिराने का उपाई टूंडी लिया है कदाचित मुझे भी उनकी साहता करनी चाहिए अनमान मेरे मायावी गंदर्व सहनिकों को चती ग्रस्त करने में कैसे सक्षम हो पारा है रदीत होता है इस मानर को हमारे अस्त्रों का गुप्तर है से ज्यात हो गया है मैं उसे उल्जा कर रखता हूँ इस मध्य तुम को सहनिकों के साथ उस युवा योद्ध का हरण कर लो हम उसे ही बंदी बनाकर गंदर्व राज के पास ले जाएंगे तुम्हें कम आपना मेरी भूल थी हनुमान जिन तो ये मत समझना कि हमारे कुछ सहनिकों को धराशाई कर तुमने इस युद्ध में विजय प्राप्ट कर ली है यद्ध तो अभी प्रारंब होगा हनुमान चलो इस युवा क्योद्धा को ले चले अपने साथ ततीध होता है ये तो किसी अध्रिश सुरक्षा चक्र से सुरक्षित है तब तौ सरोपधम किसी युक्ति के साथ ही इस सुरक्षा गेरे से इसे निकालना होगा अरे ये युवक्त तो सुरक्षित है इसका तो हम कुछ नहीं कर सकते तो लोट कर उस वानर पर ही वार करते हैं हम पीछे से वार करेंगे उस पर मुझे तो इसे तभी तक उन्चा कर रखना है जब तक मेरे सैनिक अपना कार पौर्ण नहीं कर लेते ये वानर करी मुस्ट तक ना पहुँच जाए हां सैनिको वार करो इस पर दुस्टो को हनमान जी के पीछे से वार नहीं करने दूगा मैं इनके अस्टो को प्रभावीन करने का उपाय मुझे भी ग्यात हो ही गया है तो मुझे भी हनमान जी की साहता करनी चाहिए भस गया हमारे जाल में अब भसो गया हमारे भास में अरे तो ये कैन का जल मात्र था मुझे उस शुरक्षा चक्र से निकालने के लिए मेरे सैनिकों ने और विलंब किया तो इस वानर को रोकना त्यंत कठिन हो जाएगा अपना कारे शिग्र संपन्द करो मुर्कों अन्यता हम संकट में आ जाएंगे बंदी बना लो फास तो ने न पाए ये हमारी मज्जा दे दो इसे ताव मुख अब तुम्हारा अंत करूंगा मैं समय रहते बंदी बना लिया हमने इसे हमारा कारे पूर्ण हुआ ये किस कार्य के पूर्ण होने की बात कर रहे थे युद्जीत जीतो अयोध्या में सुरक्षित है पुषकल भारत भाया आप यहां किन्तो पुषकल कहां गया ये है रामायन रामचंद्र गुन धाम की सब सुधिजन करिये कथा श्रवन श्री राम की किसी भी आकस्मिक विपदाकाल में अपने निकटम सगे सम्मलियों से सहायता लेना ही बुद्धिमानी का कार्य है